नमस्कार दोस्तों, ऑल Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर मैं सुजीत पांडे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, यहां पर पिछले कई सालों से साइंस के, general science के जो क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं एग्जाम में, वैसे 40 mcq लेकर आया हूं। यदि आपने पिछले सालों के mcq पढ़े हैं किसी भी बुक से, तो मेरे हिसाब से आपको इस वीडियो में कम से कम 35 से 40 नंबर लाना है। 40 में से 40 क्वेश्चन भी आपसे बन सकते हैं। देखते हैं कौन-कौन 40 में से कम से कम 35 या 40 सही कर पाता है। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। रेलवे एसएससी पीएससी में आए हुए क्वेश्चन है, तो आप लोगों ने कहीं ना कहीं ये क्वेश्चन देखे जरूर होंगे। प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। पहला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। आपेक्षिक आर्द्रता मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? रिलेटिव ह्यूमिडिटी, आपेक्षिक आर्द्रता के लिए यहां पर सही आंसर हो जाएगा आपका हाइग्रोमीटर का यूज किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो देखिए, क्वेश्चन नंबर दो में पूछा गया है वर्षा की बूंद गोलाकार क्यों होती है? तो वर्षा की बूंद गोलाकार, यहां पर ऑप्शन नंबर बी पृष्ठ तनाव के कारण होती है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन देखिए, इसमें आपसे पूछा गया है लैंप की बत्ती में तेल किस कारण ऊपर चढ़ता है? तो लैंप की बत्ती में यहां पर सही आंसर हो जाएगा केशिकत्व के कारण, कैपिलरी मोशन के कारण। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार देख लेते हैं। चार में पूछा गया प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा प्रकाश वर्ष आपकी दूरी की इकाई है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पांच देखिए, इसमें आपसे पूछा गया है गुरुत्वाकर्षण के नियम का प्रतिपादन किसने किया? तो गुरुत्वाकर्षण के नियम का प्रतिपादन ऑप्शन नंबर ए न्यूटन यहां पर इस क्वेश्चन के लिए सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छह देखिए, क्वेश्चन नंबर छह में आपसे पूछा गया है रॉकेट किसके सिद्धांत पर कार्य करता है? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा रॉकेट आपका ऑप्शन नंबर सी संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है। क्वेश्चन नंबर सात देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सात में क्या पूछा गया है? क्वेश्चन नंबर सात में पूछा गया है एंगस्ट्रॉम क्या मापता है? तो एंगस्ट्रॉम से आप जो है ऑप्शन नंबर ए तरंग दैर्ध्य को मापता है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर इस क्वेश्चन के लिए सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ देखिए, क्वेश्चन नंबर आठ में क्या पूछा गया है? कोई साइकिल सवार किसी मोड़ पर घूमता है तो वह, तो यदि आप मोड़ पर चलेंगे तो भीतर की ओर झुक जाता है, ग्रेविटी जो आपका पॉइंट होता है उसको मेंटेन करने के लिए। क्वेश्चन नंबर नौ देखिए, लेंस की शक्ति का मात्रक क्या है? तो लेंस की शक्ति का मात्रक आपका ऑप्शन नंबर डी डायप्टर, यहां पर ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस देखिए, घड़ी में चाबी देने पर कौन सी ऊर्जा संग्रहित होती है? तो घड़ी पर चाबी देंगे तो ऑप्शन नंबर बी स्थितिज ऊर्जा यहां पर संग्रहित हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में आपसे पूछा गया है पलायन वेग का मान कितना होता है? तो पलायन वेग आपका ऑप्शन नंबर ए ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर प्रति सेकंड। इस रफ्तार से यदि आप कोई चीज को फेंकेंगे तो वो पृथ्वी पर दोबारा लौटकर नहीं आएगी। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, किस तापमान पर जल का घनत्व अधिकतम होता है? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी चार डिग्री सेल्सियस। दोस्तों उम्मीद करता हूं अभी तक के बारह के बारह क्वेश्चन आपसे बन गए होंगे। प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए यदि अभी तक लाइक नहीं किया। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, चालीस में से चालीस लाना है। किस तापमान पर सेल्सियस और फ़ारेनहाइट पैमाने का मान समान होता है? तो D, option number D, minus चालीस डिग्री पर फ़ारेनहाइट या सेल्सियस पर जो है तापमान समान रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए, क्वेश्चन नंबर चौदह में पूछा गया एक्सरे किरणों की खोज किसने की? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, रॉन्टजन द्वारा एक्सरे किरणों की खोज की गई। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में पूछा गया है एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर का सामान्य तापमान कितना होता है? तो एक स्वस्थ मनुष्य रहे उसके शरीर का सामान्य तापमान ऑप्शन नंबर ए सैंतीस डिग्री सेल्सियस हो जाएगा। कमेंट करके फ़ारेनहाइट में बताइए स्वस्थ मनुष्य के शरीर का तापमान फ़ारेनहाइट में कितना होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, दृष्टि का हाइपरमेट्रोपिया दूरदृष्टि दोष किसके प्रयोग से ठीक किया जा सकता है? तो ऑप्शन नंबर सी उत्तल लेंस के प्रयोग से दूरदृष्टि दोष ठीक किया जाता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए, ये रहा आपकी स्क्रीन पर, इसमें आपसे पूछा गया है निकट दृष्टि दोष मायोपिया में होता है। तो निकट दृष्टि दोष मायोपिया में ऑप्शन नंबर बी दूर की वस्तु नहीं दिखाई देती है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए, निम्नलिखित में से किस रंग की सर्वाधिक तरंग दैर्ध्य होती है? तो सबसे ज्यादा तरंग दैर्ध्य ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही आंसर हो जाएगा, लाल रंग की बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, इसमें पूछा गया है आपसे प्राथमिक रंग कौन से होते हैं? तो प्राथमिक रंग आपका ऑप्शन नंबर डी नीला, लाल और हरा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। दोस्तों ये रहा आपका बीसवां क्वेश्चन, आपके आधे क्वेश्चन हो जाएंगे, देखते हैं बीस में से बीस किसके सही आते हैं। मृग मरीचिका बनने का कारण क्या है? तो मृग मरीचिका बनने का कारण आपका ऑप्शन नंबर सी पूर्ण आंतरिक परावर्तन है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखिए, आंख के रेटिना पर बना प्रतिबिंब कैसा होता है? तो आंख के रेटिना पर बना प्रतिबिंब ऑप्शन नंबर ए वास्तविक एवं उल्टा होता है, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर बाईस, मोटर वाहनों में पश्च दृश्य दर्पण के रूप में कौन सा दर्पण प्रयोग किया जाता है? तो मोटर वाहनों में उत्तल दर्पण प्रयोग किया जाता है पीछे के लिए देखने के लिए, आपकी मोटरसाइकिल में भी उत्तल दर्पण लगा रहता है। क्वेश्चन नंबर तेईस, ध्वनि की चाल सबसे अधिक किसमें होगी? तो ध्वनि की चाल सबसे अधिक ऑप्शन नंबर ए ठोस में, ठोस यहां पर सही आंसर हो जाए। क्वेश्चन नंबर चौबीस देखिए, विद्युत बल्ब का फिलामेंट किस धातु का बना होता है? तो विद्युत बल्ब का फिलामेंट आपका ऑप्शन नंबर डी टंगस्टन धातु का बना होता है। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखिए, विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या है? तो विद्युत धारा का एसआई मात्रक ऑप्शन नंबर सी एम्पियर यहां पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कमेंट करके बताइए विद्युत धारा को किससे नापते हैं? करंट को यदि आपको नापना हो तो कौन से मीटर से आप करंट को नापोगे? अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर छब्बीस, सौर सेल परिवर्तित करता है तो सौर सेल आपका ऑप्शन नंबर बी डी सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करेगा। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देख लेते हैं, इसमें आपसे पूछा गया है कि रेडियोधर्मिता की खोज किसने की? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा रेडियोधर्मिता के लिए option number B, Henri Becquerel ने रेडियोधर्मिता की खोज की है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 28 देखिए, 28 में पूछा गया है सूर्य में कौन सा तत्व सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सूर्य में हाइड्रोजन सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है, हीलियम भी पाया जाता है। कमेंट करके बताइए सूर्य के अंदर क्या होता है, संलयन होता है या विखंडन होता है? नाभिकीय संलयन होता है या नाभिकीय विखंडन होता है सूर्य के अंदर? क्वेश्चन नंबर 29 देखिए, अल्टीमीटर से क्या मापते हैं? तो अल्टीमीटर से यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी, भूतल से ऊंचाई मापोंगे, ऊंचाई मापते हैं अल्टीमीटर से। क्वेश्चन नंबर 30 देखिए, ये रहा आपकी स्क्रीन पर, उम्मीद करता हूं 30 में से 30 सही गए होंगे। मनुष्य लिफ्ट में कब अपना भार जो है महसूस करता है? तो यदि लिफ्ट आपकी त्वरण के साथ ऊपर जाते समय आपको आपका शरीर थोड़ा भारी लगेगा और एकदम से नीचे गिरेगी ऊपर से, तो आप लिफ्ट की दीवार से चिपक जाओगे और आपका जो है भार आपको बिल्कुल हल्का महसूस होगा। क्वेश्चन नंबर 31 देखिए, एक अश्वशक्ति एचपी हॉर्स पावर बराबर कितना होता है? तो एक अश्वशक्ति बराबर होता है आपका 746 वॉट. ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 32 देखिए, क्वेश्चन नंबर 32 से पूछा है प्रकाश की चाल सर्वप्रथम किसने ज्ञात की थी? तो प्रकाश की चाल को ज्ञात करने का श्रेय जाता है रोमर को। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 33 देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 33 में क्या पूछा है। क्वेश्चन नंबर 33 में पूछा है नेत्रदान में आंख के किस भाग का दान किया जाता है? तो नेत्रदान में आंख के कॉर्निया का दान किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 34 देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। इसमें पूछा गया एक अंतरिक्ष यात्री को अंतरिक्ष में आकाश कैसा दिखाई देगा? तो अंतरिक्ष से यदि वो देखेगा तो उसको काला दिखाई देगा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 35 देखिए, परमाणु बम की खोज किसने की थी? तो परमाणु बम की खोज यहाँ पर Otto Hahn, option number B बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए, परमाणु बम के लिए। क्वेश्चन नंबर 36 देखिए, इसमें पूछा गया है फोटोग्राफी में प्रयोग किया गया प्रकाश संवेदी यौगिक कौन सा है? तो फोटोग्राफी में प्रयोग किया गया प्रकाश संवेदी यौगिक option number C silver bromide बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 37 में पूछा गया है ध्वनि का तारत्व मतलब पिच किस पर निर्भर करता है? तो ध्वनि का तारत्व ऑप्शन नंबर ए आवृत्ति मतलब फ्रिक्वेंसी पर निर्भर करता है कि पतली रहेगी ध्वनि मोटी रहेगी, फ्रिक्वेंसी पर निर्भर करता है। देखा होगा कि महिलाओं की आवाज तारत्व जो है, जो है मेल की अपेक्षा पतली होती है, ठीक है, ये फ्रिक्वेंसी के कारण होती है। अलग अलग चीज़ों की अलग अलग फ्रिक्वेंसी होती है, वैसे आवाज़ मोटी पतली। ध्वनि के शोरगुल का मापन किससे होता है? तो ध्वनि के शोरगुल का मापन डेसीबल से होता है। ऑप्शन नंबर ए डेसीबल यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। आपको बता दें ध्वनि को मापने की यूनिट डेसीबल है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, फ्यूज का तार किसका बना होता है? तो फ्यूज का तार यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा सीसा और टिन का बना होता है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। फ्यूज के तार के लिए आवश्यक क्या है कि आपका रेजिस्टेंस उच्च हो, गलनांक बिल्कुल निम्न हो, जल्दी गल जाए वो। क्वेश्चन नंबर आपका चालीस ये रहा आपकी स्क्रीन पर। ये आपका आखिरी क्वेश्चन है। यदि आपके पैंतीस भी सही गए हैं तो निराश मत होइएगा, आपकी तैयारी बहुत अच्छी कहलाएगी। कमेंट करके जरूर बताइएगा चालीस में से कितने क्वेश्चन आपके सही गए। मुक्त रूप से निलंबित चुंबकीय सुई किस दिशा में लटकती है? तो मुक्त रूप से निलंबित चुंबकीय सुई। एक काम करिए, इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके दीजिए। आपने देखा होगा नॉर्थ और साउथ पोल होते हैं, तो किस तरफ जो है लटकेगी, कमेंट करके जरूर बताना, ठीक है। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। कमेंट जरूर करिएगा कितने क्वेश्चन सही गए। वीडियो को लाइक करिएगा और दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। बहुत बहुत धन्यवाद।